सो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे अपने moto g51 mobile में net speed को इनेबल कर सकते हो। जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हो कि net speed दिखाई दे रही है ऊपर की साइड में, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि जितनी भी रियल टाइम network speed आ रही है वो यहाँ पर शो हो रही है। तो आप भी इसको कैसे ओपन कर पाओगे, चलिए मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल का जो प्ले स्टोर होता है उसको ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर आपको सर्च बार में लिख देना है net speed इंडिकेटर। तो यहाँ पर net speed लिख करके आपको सर्च कर देना है और यहाँ पर आपको थर्ड नंबर पर एक एप्लीकेशन मिलेगी जिसका नाम है net speed इंडिकेटर। तो आपको इस वाली एप्लीकेशन को इनेबल करना है, यानी कि इंस्टॉल करना है। यहाँ पर देख लीजिए, यही वाली एप्लीकेशन होना चाहिए। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस, जैसे ही आप इसको ओपन कर दोगे तो आपके ऊपर जो है एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। यहाँ से आपकी net speed जो है वो दिखने लग जाएगी। लेकिन अभी इसको परमानेंट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए डेली data यूज़ पर क्लिक कर दोगे तो इसका डेली data यूज़ भी यहाँ से दिखाई देने लग जाएगा। और यहाँ से जो है आप इसको और भी सेटिंग्स कर सकते हो। यहाँ पर डेली data यूसेज पर क्लिक करेंगे, वाईफाई का क्लिक करेंगे, वो भी यहाँ से हो जाएगा। और इसको यहाँ पर जो है परमिशन दे देना है। परमिशन दे दोगे तो आपका जो है फिर से बहुत ही अच्छी तरीके से ये ऐप वर्क करने लग जाएगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये जो है एप्लीकेशन काम करना चालू कर दी है और यहाँ पर ऊपर की साइड में यहाँ पर जो है net speed इंडिकेटर दिखने लग गया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर जो है रियल टाइम network network speed को इनेबल कर सकते हो।